तो दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी स्पेशल रहने वाला है क्योंकि India में जो crypto का future है उसके बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ काफ़ी लोगों को डाउट है, स्पेशली जो इंडियन इन्वेस्टर है जो crypto में इन्वेस्ट करते हैं उनका ये भी डाउट है, क्योंकि इस तरह की न्यूज़ भी काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है फिलहाल की जो एक्सचेंजेस हैं इंडियन एक्सचेंजेस, चाहे वो वज़ीरएक्स हो, चाहे coinswitch कुबेर हो, चाहे coindcx हो या अदर जो है यूनिकॉर्न हो या फिर suncrypto, ये सारे के सारे बैन हो सकते हैं, बंद हो सकते हैं। बैन तो नहीं लेकिन बंद होने की ज़्यादा न्यूज़ है। अब इन सब चीज़ों पर भी बात करेंगे काफ़ी डिटेल में और आगे देखेंगे कि क्या future हो सकता है टैक्स से रिलेटेड या फिर जो India में crypto का future है वो किस तरह से रहने वाला है। तो लास्ट तक वीडियो में बने रहेगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मीम कॉइन्स हो, चाहे स्टेबल कॉइन, चाहे अल्ट कॉइन, हर चीज़ के रिगार्डिंग आपको यहाँ पर न्यूज़ मिल जाती है, वो भी लेटेस्ट अपडेट। तो उस वजह से दोस्तों आपको चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। अगर आप असली crypto इन्वेस्टर हैं तो डेफिनेटली आपको crypto को सपोर्ट करना चाहिए और मुझे भी, ठीक है। सीधे सीधे अपडेट्स की ओर बढ़ते हैं। जैसा कि दोस्तों आज से कुछ दिनों पहले, ये कह सकते हैं कि पिछले एक डेढ़ महीने से इस तरह के जो आर्टिकल्स हैं India से कंटिन्यूसली निकल रहे हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं, चाहे वो cryptocurrency को खतरा बताने वाली बात हो जो आरबीआई के गवर्नर बोल रहे थे, या फिर जो ठगी हो रही थी जो crypto में काफ़ी ज़्यादा स्कैम वगैरह होते हैं उसकी न्यूज़ हो, चाहे इसके अलावा दोस्तों bitcoin का डंप होने का रीज़न हो, इस तरह के काफ़ी ज़्यादा आर्टिकल आपको मिलेंगे। wazirx India को छोड़ रहा है, ये न्यूज़ काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ है, काफ़ी नेगेटिव न्यूज़ कह सकते हैं जो India में काफ़ी ज़्यादा भयंकर तरीके से निकल कर आ रही है। अब एक आंकड़ा है दोस्तों जो कि रिसेंट है, बिल्कुल सात दिन पुराना वो आंकड़ा है, ज़्यादा दिन पुराना नहीं है, यानी कि अभी तुरंत की बातें हैं जो मार्केट में भी चल रहा है प्रेजेंट टाइम पर, कि ये देखा गया दोस्तों जो वज़ीरएक्स है, चाहे coinswitch कुबेर है, चाहे coindcx है, यानी कि जितने भी इंडियन एक्सचेंज है जो आईएनआर में ट्रेडिंग वगैरह होती है जहाँ पर crypto की, उन एक्सचेंजेस पर दोस्तों जो ट्रेडिंग वॉल्यूम है वो लगभग 80 टू 90 परसेंट ड्रॉप हो चुका है आफ्टर टीडीएस, जब से टीडीएस लागू हुआ है तब से। अब दोस्तों टीडीएस एक ऐसा टैक्स हो गया, क्योंकि अगर टैक्स जो एक्चुअली फ्लैट टैक्स है जो कि 30 परसेंट है और वो सिर्फ प्रॉफिट पर लगने वाला था, यानी कि अगर आपने सौ रुपये का कोई crypto अगर ख़रीदा है और अगर आपने उसको 130 पर बेच दिया, यानी कि जब आपको तीस रुपये का फ़ायदा हो गया तब आपने बेचा, तो आपका जो टैक्स लगने वाला था वो सिर्फ जो आपका प्रॉफिट था थर्टी रुपीज़ उसी पर लगने वाला था, जो कि था फ्लैट थर्टी परसेंट। लेकिन दोस्तों टीडीएस एक ऐसा काम हो गया कि आप जब भी सेल करोगे तो आपका वन परसेंट वो भी पूरा का पूरा अमाउंट, यानी कि अगर आपने ट्रांजैक्शन सपोज आपने अगर एक हज़ार रुपये का बेचा है तो एक हज़ार का टीडीएस लगेगा, अगर आपने दस हज़ार का बेचा है तो दस हज़ार का टीडीएस लगेगा। यहाँ पर लॉस और फ़ायदे वाली कोई बात नहीं, यहाँ पर डेफिनेटली टैक्स लगने ही वाला है, वो भी एक परसेंट। हालांकि सेल ऑर्डर पर लग रहा है, लेकिन अगर कोई ट्रेडिंग करेगा तो सिर्फ बाय करने से ट्रेडिंग नहीं होती है, वहाँ पर सेलिंग भी होती है। बाय और सेलिंग दोनों को मिला के ट्रेड बोला जाता है। तो वो चीज़ दोस्तों काफ़ी कम हो गई है, इसी वजह से ट्रेडिंग वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गया है। अब जो डर वाली बात है, जैसा कि जिस वजह से ट्रेडिंग वॉल्यूम कम हो गया है, या फिर जो इसी की वजह से दोस्तों जो इनका धंधा है कहीं ना कहीं कह सकते हैं, क्योंकि एक्सचेंजेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा कमाई करते हैं, क्योंकि इनके भी एक हर ट्रांजैक्शन पर कुछ ना कुछ फीस होती है जहाँ से ये अर्न कर रहे होते हैं। अब ट्रेडिंग वॉल्यूम अगर काफ़ी ज़्यादा डाउन चला जाएगा तो इनकी जो इनकम है, इनका जो धंधा है, कहीं ना कहीं वो काफ़ी मंदा हो गया होगा, ये कह सकते हैं देसी भाषा में। लेकिन दोस्तों राहत की बात यह है दोस्तों कि जितने भी जो कोई, जैसा कि अगर आप coindcx की बात कर लो तो लगातार ये प्रमोशन कर रहा है crypto का। अगर अभी भी आप इसको देखोगे तो लगातार दोस्तों आपको ट्वीट भी मिलेंगे और नए नए सेलिब्रिटीज़ को ये ऐड कर रहा है। जैसा कि रिसेंटली नोरा फतेही जो crypto bitcoin को प्रमोट कर रही है, coindcx को प्रमोट कर रही है, तो इस तरह के काम भी चल रहे हैं। तो यहाँ से दोस्तों पॉजिटिव क्लू ये मिलता है कि ये अभी भी जो crypto है उसको लेके काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है। अब साथ ही साथ दोस्तों एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि coindcx में दोस्तों आज से लगभग छः सात महीने पहले तक एक क्रैश आया था जो इसमें मेंटेनेंस प्रॉब्लम आई थी, लेकिन दोस्तों इसको फंड दिया था अमेजोन ने, बड़ी बड़ी जो इंडियन कंपनीज है जियो ने इसको सपोर्ट किया था। यानी कि जो इसको फंड की ज़रूरत अगर पड़ेगी अचानक में या फ्यूचर में कभी भी तो इसको वो मिल जाएगा। वैसा का वैसा coinswitch कुबेर का भी मामला है दोस्तों कि ये काफ़ी ज़्यादा एक टाइकोन बन चुका है, यूनिकॉर्न बन चुका है India में, काफ़ी बड़ा प्लेटफॉर्म हो गया है कहीं ना कहीं अगर ये देखा जाए तो। और wazirx का भी सेम मामला है। अब wazirx का तो दोस्तों एक सिंपल सा फंडा है कि ये बाइनेंस का है और बाइनेंस दोस्तों दुनिया का सबसे बड़ा एक्सचेंज है और बाइनेंस ही इसको स्पॉन्सर करता है। तो wazirx दोस्तों इंडिया इंडियन एक्सचेंजेस ज़रूर है, India में आईएनआर में ट्रेड ज़रूर यहाँ पर होता है, लेकिन इसके पीछे जो हाथ है वो है बाइनेंस का। तो इसको भी फंडिंग से रिलेटेड कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब मैं फंडिंग फंडिंग की बात इसलिए कर रहा हूँ दोस्तों कि सपोज आगे जाके अगर इनको दोस्तों खुद से ट्रेडिंग वॉल्यूम को थोड़ा बढ़ाना पड़े या फिर जो crypto है उनको और ज़्यादा यहाँ पर लिस्ट करना पड़े, उनकी लिक्विडिटी को लाना पड़े, चाहे ट्रेडिंग, क्योंकि ट्रेडिंग वॉल्यूम अगर कम है तो इनकी इनकम कम हो गई है और आने वाले जो नए टोकन्स यहाँ पर प्रोजेक्ट जो लिस्ट होंगे तो उनकी लिक्विडिटी को मेंटेन करने के लिए दोस्तों इनको खुद से भी लिक्विडिटी ऐड करनी पड़ेगी, तो इनको फंड की ज़रूरत पड़ेगी। इसी वजह से दोस्तों ये न्यूज़ आ रही थी कि जो Indian exchange है वो बंद हो सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर एक पॉइंट है कि अगर फंडिंग की प्रॉब्लम इन तीनों चारों एक्सचेंजेस को अगर नहीं होगी तो फिर ये बंद नहीं होने वाले फॉर श्योर। और दोस्तों ट्वीट अगर आप देखोगे या फिर जैसा कि wazirx में अभी जो विड्रॉल डिपॉजिट वगैरह बंद है तो उस पर भी दोस्तों पॉजिटिव आर्टिकल ही दे रहा है खुद wazirx, wazirx केयर से भी निकल रहा है कि आगे जाके दोस्तों नेट बैंकिंग की सुविधा जल्द ही ओपन होने वाली है। तो ये सारी चीज़ें पॉजिटिव है कहीं ना कहीं, तो इस चीज़ से भी डरने की ज़रूरत आपको नहीं है। अगर आप सोचो दोस्तों कि टैक्स की वजह से crypto ख़त्म हो जाएगा India में, तो ऐसा बिल्कुल गलत है सोचना। अब दोस्तों अगर बंद करने ही वाली बात है तो कुछ एक्सचेंज हैं, जैसा कि कुछ लोग मुझसे कमेंट करके भी पूछते रहते हैं कि सर कौन सा एक्सचेंज ज़्यादा अच्छा रहेगा या या फिर हम suncrypto को यूज़ करें या ना करें, क्योंकि मीम कॉइन वहाँ पर लिस्ट होते हैं तो वो अच्छा है या नहीं है, सारी चीज़ें। तो दोस्तों suncrypto हो गया, चाहे यूनिकॉर्न हो गया, ये यूनो कॉइन हो गया, यूनो कॉइन है आई थिंक, तो ये दो तीन जो छोटे एक्सचेंजेस हैं उनकी गारंटी कोई भी नहीं दे सकता है। आगे जाके फ्यूचर में ये ज़रूर बंद हो सकते हैं, हालांकि श्योर नहीं है लेकिन बंद हो सकते हैं, क्योंकि जो रीज़न सामने आ रहा है जो कि होगा फंडिंग से रिलेटेड, तो ये दोनों पर खतरा आ सकता है। बाकी ये तीन पर कभी नहीं आ सकता क्योंकि ये काफ़ी बड़े कंपनीज बन चुकी हैं, काफ़ी रजिस्टर्ड हैं और इसके पास फंडिंग की कोई प्रॉब्लम कभी आने नहीं वाली है। wazirx का दोस्तों एक र्यूमर था जो कि खुद wazirx ने ही दिया था एक बार, जब thirty percent T D S sorry tax flat tax लगाया गया था प्रॉफिट पर, तब दोस्तों wazirx ने अपना जो ऑफिस था, जो मेन ऑफिस होता है, वो दुबई में शिफ्ट करने का सोचा था, यानी कि इंडिया से वो बाहर निकलना चाह रहा था। लेकिन दोस्तों बाद में उन्होंने खुद ही उस चीज़ को दोस्तों उसके अगेंस्ट, मतलब उसके खिलाफ, यानी कि उस कमिटमेंट को फेक बता दिया और पॉजिटिव कमेंट कर दिया कि India में, इंडिया का जो मार्केट है उसको वो कभी भी छोड़कर नहीं जाने वाले हैं। अब दोस्तों कुछ चैलेंजेस तो हैं एक्सचेंजेस के सामने कि किस तरह से इंडियन मार्केट में वो सस्टेन कर पाएँ, सर्वाइव कर पाएँ, क्योंकि दोस्तों जो गवर्नमेंट का रवैया है वो इतना ज़्यादा पॉजिटिव नहीं है। जिस हिसाब से वो टैक्स लगा रहे हैं इस पर धड़ाधड़, तो उनका बैन करने का तो इरादा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि अगर इतने ज़्यादा रेगुलेशन वो लगा रहे हैं बार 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 बार, जिस तरह से हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उसी तरह से इस पर भी रेगुलेशन की काफ़ी ज़्यादा गाइडलाइंस लगा चुका है ऑलरेडी गवर्नमेंट। तो गवर्नमेंट को चाहिए टैक्स पैसा चाहिए काफ़ी ज़्यादा, उनको बस ये है कि अगर इसको हर दुनिया ही एक्सेप्ट कर रही है, जिस हिसाब से bitcoin का एडॉप्शन बढ़ रहा है दुनिया में, तो दोस्तों गवर्नमेंट इसको बैन कभी भी नहीं कर सकती। जैसा कि आपने देखा होगा चीन, रसिया जैसे देश जो कि डायरेक्ट बोलते हैं एकदम, जब वो स्पीच भी दे रहे होते हैं तो उसी में भी दोस्तों स्टेटमेंट पास कर देते हैं कि वाइडली बैन कर देंगे crypto को, ऐसा वैसा, लेकिन फिर भी दोस्तों वो बैन नहीं होता है और आगे जाके वही बात सेटलमेंट पर आती है, रेगुलेशन पर आ जाती है। तो इंडिया ने दोस्तों इस तरह से सामने आके कभी भी नहीं बोला है कि सीधा हम बैन कर देंगे। सिर्फ बैंकों की तरफ से ये रूमर्स काफ़ी ज़्यादा निकलते हैं, लेकिन अभी भी दोस्तों जो crypto का फ्यूचर है, आज के अगर एक दो साल बाद आप देखोगे तो ये जो टैक्स वाला सिस्टम है जो अभी गड़बड़ाया हुआ है फिलहाल में, वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब कुछ लोग जो ज़्यादा स्मार्ट होते हैं या फिर जिन्होंने काफ़ी ज़्यादा अच्छे खासे अमाउंट में खरीदा होगा और जिनकी दोस्तों एक स्टेडी इनकम होती है, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है। रीज़न ये है उसका कि वो दोस्तों यहाँ पर पेशेंस दिखा रहे हैं। जैसा कि अगर कोई सपोज किसी ने अगर एक लाख डॉलर डाला हुआ होगा, सपोज मैं वेल्स की बात कर रहा हूँ जो बड़े बड़े इन्वेस्टर होते हैं, अगर आप छोटा भी लेके देखो तो सोचो अगर एक हज़ार डॉलर भी डाला है, अगर उसको दोस्तों प्रॉफिट हो गया होगा इतना ज़्यादा, अगर उसने दो तीन साल पहले खरीदा होगा कोई भी टोकन, तो आज अगर उसको प्रॉफिट डबल हो गया होगा या फिर थ्री एक्स हो गया होगा, सपोज उसका चार हज़ार डॉलर हो गया होगा, तो डेफिनेटली वो अभी उसको सेल करना बिल्कुल भी नहीं चाहेगा। रीज़न ये है कि उसको बाकी का जो थ्री थाउजेंड डॉलर जो उसका प्रॉफिट बन रहा है उसमें से थर्टी परसेंट जो फ्लैट टैक्स देना पड़ेगा गवर्नमेंट को, जो कि वो बिल्कुल भी नहीं चाहेगा। अब एक चीज़ और दोस्तों, जो टैक्स का सिस्टम है उसको लेके छोटे इन्वेस्टर काफ़ी ज़्यादा घबरा जाते हैं। हालांकि टीडीएस दोस्तों उससे कोई प्रॉब्लम है नहीं, क्योंकि वो तो ऑन the spot exchange कर ही रहा है अभी, उसको हमें अलग से कोई पे नहीं करना है कहीं पर। लेकिन जो बाकी का टैक्स है जो कि थर्टी परसेंट टैक्स है, जो फ्लैट टैक्स लगने वाला है ट्रेडिंग पर, सॉरी प्रॉफिट पर, जितना भी हमारा प्रॉफिट होगा जब भी हम सेल करेंगे, तो उसकी रही बात तो दोस्तों अभी न्यूज़ निकल कर आ रही है वजीर एक्स से भी, coinswitch कुबेर से भी, coindcx से भी, हर एक्सचेंज दोस्तों यही बातें कर रहा है। जब इनकी मीटिंग्स वगैरह हो रही है तो वहाँ से भी यही खबरें निकल कर आ रही हैं कि आगे जाके ये अपने सॉफ्टवेयर को और ज़्यादा इंप्लीमेंट करने वाले हैं और वहाँ पर दोस्तों ये ऐसा मैकेनिज्म सेट करेंगे जिससे दोस्तों आप जितने भी आपका पोर्टफोलियो जो होगा, पोर्टफोलियो साइज़ के अकॉर्डिंग ये पूरा जो टैक्स है, जो टीडीएस समेत जितना भी टैक्स होगा उसका अलग से सेक्शन रहेगा, ताकि हर कोई जो यूज़र होगा वो अच्छे से इसको ट्रैक कर पाएगा कि कब जाकर मुझे टैक्स पे करना है और कितना टैक्स पे करना है, कितना मेरा प्रॉफिट हुआ है ये एक साल में पूरा, और उतना ज़्यादा मुझे पे करना है या उतना कम पे करना है। हर चीज़ आपको एक ही क्लिक पर मिलने वाली है।
तो ये पॉजिटिव न्यूज़ है। और इस तरह के इंप्लीमेंटेशन अगर एक्सचेंजेस सोच रहे हैं तो यहाँ से दोस्तों क्लियर हो जाता है कि जो इंडियन एक्सचेंजेस हैं वो बंद तो बिल्कुल भी नहीं होने वाले, क्योंकि वो आज से दोस्तों एक साल बाद का भी सोच रहे हैं कि जब आपको टैक्स देना पड़ेगा तो उसको कैलकुलेट कर पाओगे आप एक्सचेंजेस पर। अब दोस्तों एक कमिटमेंट आई है दोस्तों जो कि coindcx ने दिया है। हालांकि ये बात coinswitch कुबेर और wazirx ने अभी तक नहीं बोली है, लेकिन coindcx ने दोस्तों एक और स्टेटमेंट दिया है जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है। अगर ध्यान से सुनेगा, जैसा कि दोस्तों अगर आपने ग्रो ऐप का नाम सुना है या फिर एंजल ब्रोकिंग है, जो भी जितनी भी ऐप्स हैं दोस्तों जो इंडियन ऐप हैं या फिर कोई फॉरेन ऐप भी है जहाँ पर स्टॉक ट्रेडिंग होती है, तो वो दोस्तों ये कह रहे हैं कि crypto ट्रेडिंग भी वो आगे जाके वहाँ पर शुरू करने वाले हैं, यानी यानी कि उनके प्लेटफॉर्म पर आगे जाके crypto को भी ट्रेड किया जा सकेगा। उसी तरह से दोस्तों coindcx ने बोला है कि आगे जाके ये फ्यूचर में इक्विटी भी लाने वाले हैं अपने एक्सचेंज पर, यानी कि एक ही सॉफ्टवेयर के अंदर आप crypto, जिस तरह अभी हम जैसे crypto ट्रेड कर पा रहे हैं, तो आगे जाके हम स्टॉक ट्रेडिंग भी कर पाएंगे, यानी कि जो इक्विटी है उसमें भी इन्वेस्टमेंट किया जा सकेगा। तो दोस्तों इक्विटी का जो सिस्टम है, जो रेगुलेशन है, वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है और उनका जो टेंडर है वो काफ़ी एक ये कह सकते हैं काफ़ी पॉजिटिव टेंडर है India के अंदर। तो अगर coindcx ऐसा सोच रहा है फ्यूचर में करने के लिए तो डेफिनेटली ये बंद नहीं होने वाला है, ना ही इंडियन मार्केट को ये छोड़ना चाह रहा है, क्योंकि इस अगर इस तरह की बातें ये कर रहा है और आगे जाके ये इंप्लीमेंटेशन होंगे तो यहाँ से फॉर श्योर क्लियर हो जाता है, बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा कि आपको डरने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन दोस्तों आप अपना ज़्यादा पोर्टफोलियो जो है वो coindcx, coinswitch Kuber और wazirx पर ही रखिए। रीज़न ये है क्योंकि ये तीनों की मैं गारंटी दे सकता हूँ कि ये बंद नहीं होने वाले, क्योंकि इनको एकमात्र जो प्रॉब्लम आ रही है वो भी नहीं आ रही है जो कि ये फंडिंग से रिलेटेड। बाकी अगर आप suncrypto वगैरह भी यूज़ करते हैं तो दोस्तों आप सिर्फ मीम कॉइन्स के लिए उनको इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि कुछ लोग होते हैं जो आईएनआर में मीम कॉइन खरीदना चाहते हैं, जैसा कि suncrypto पर वो ज़्यादातर अवेलेबल होते हैं। तो आप अपना पोर्टफोलियो काफ़ी छोटा वहाँ पर रखिए जो कि मीम कॉइन का होता है। बेसिकली आप कोई अल्ट कॉइन या स्टेबल कॉइन जो स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट होते हैं वो मत खरीदिए suncrypto पर, क्योंकि ज़्यादा अगर आपका पैसा वहाँ पर रहेगा तो वो थोड़ा खतरे में आ सकता है। suncrypto पर आप जैसे कि सपोज़ अगर आपका पूरा पोर्टफोलियो साइज़ अगर एक हज़ार डॉलर है तो आपको मैक्सिमम पचास से साठ डॉलर तकरीबन आपको suncrypto में रखना चाहिए, क्योंकि उसी हिसाब से दोस्तों आप अपने मीम कॉइन में इन्वेस्ट कीजिए। बाकी का अमाउंट जो है सारा का सारा वो अच्छे अच्छे एक्सचेंजेस पर रखो। हालांकि इनमें प्रॉब्लम जरूर आ सकती है, कुछ डिले हो सकता है कि जैसा कि अगर ये डिपॉजिट विड्रॉल बंद कर दिया तो दो तीन दिन तक बंद ही रहता है, वो प्रॉब्लम जरूर आ सकती है, लेकिन आपका पैसा एटलीस्ट सेफ होगा। तो इन तीनों को आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी दोस्तों यही था आज की वीडियो में। इंडियन India में जो crypto का फ्यूचर है वो ब्राइट है, डेफिनेटली आगे जाके ये रहने वाला है। और एक गुड न्यूज़ और है दोस्तों, वर्ल्ड वाइड जो एक्सेप्टेंस है वो और ज़्यादा बढ़ गया है। कल तीन कंट्रीज़ ने और टेंडर पास किया है जो कि काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ है, क्योंकि दुनिया में तो दोस्तों bitcoin का जो एडॉप्शन है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। तो फिलहाल ये था इंडियन एक्सचेंजेस के रिगार्डिंग, और आपके जो दिमाग में जो कुछ न्यूज़ होंगी या कन्फ्यूजन होगा कि इंडियन एक्सचेंजेस बंद होंगे या नहीं होंगे, तो अभी I think वो क्लियर हो गया होगा। तो फिलहाल के लिए यही था, बाय बाय, thank you.